सब्सक्राइब करें Hash Khansuniqerecipes को, साथ ही बेल आइकन को भी दबाएँ ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो इसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। आज हम यहाँ पर बनाने जा रहे हैं अंडे का ब्रेकफास्ट और ये नारियल से बना है, कोकोनट egg breakfast हम यहाँ पर बना रहे हैं। बहुत ही टेस्टी बना है ये और खाने में बेहद लजीज है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने कुछ मसाले लिए हैं, इसका हम पेस्ट बनाएंगे। तो यहाँ पर हमने छः हरी मिर्च ली है, एक इंच टुकड़ा अदरक और आठ से दस हमने लहसुन की कलियाँ ली हैं। और यहाँ पर हमने आधा कच्चा नारियल लिया है, कोकोनट लिया है हमने यहाँ पर। इसको हम स्लाइस में कट कर लेंगे और इन सारी चीज़ों को हमें अच्छे से पेस्ट बनाना है मिक्सी जार में। तो इसके सबसे पहले हम स्लाइसेस को कट कर लेंगे और ये बहुत ही आसानी से बन जाता है। आप इसे नाश्ते में बना कर खा सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है ये। तो चलिए इन सारी चीज़ों को हम पीस लेते हैं। एक इसे हम मिक्सी जार में डालेंगे और थोड़ा सा पानी डालकर इसे हम अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे। यहाँ पर हम एक कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। यहाँ पर हमने आधा कप तेल लिया है और तेल को हम अच्छे से गर्म होने देंगे। आप अपने हिसाब से तेल कम ज़्यादा कर सकते हैं। और तेल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। तो यहाँ पर हमने छः मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं, इसको हमने बहुत ही बारीक काट लिया है, बिल्कुल फाइन चॉप किया है इसे हमने। और इसको तेल में हम अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे, अच्छे से भून लेंगे जब तक कि इसका कलर चेंज ना हो जाए। थोड़ा सा गोल्डन होने तक इसे हम फ्राई कर लेंगे। प्याज देखिए हमारे अच्छी तरीके से थोड़ी सी गोल्डन हो चुकी है। और अब हम इसमें डाल देंगे कोकोनट का पेस्ट जो हमने बनाया था वो हम डाल देंगे। हरी मिर्च, अदरक और जो हमने सारी चीज़ों को पीसा था वो हम इसमें मिला देंगे। आप भी इसी तरीके से ज़रूर बनाएं egg breakfast, बहुत ही अच्छा लगता है। इसे नाश्ते में बनाएंगे या आप इसे डिनर में भी बना सकते हैं, लेकिन नाश्ते में ये बहुत ही अच्छा लगता है। तो अब हम इसमें मसाले डाल देते हैं। एक टीस्पून हल्दी पाउडर और दो टीस्पून हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर और दो टीस्पून हम इसमें डालेंगे धनिया पाउडर और एक टीस्पून गरम मसाला पाउडर, नमक स्वाद अनुसार। इन सारे मसालों को हम थोड़ा सा चलाकर अच्छी तरीके से भून लेंगे।
आप अपने हिसाब से तीखा कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर इतना लिया था क्योंकि इसे हम चटपटा बनाएंगे तो ये बहुत ही अच्छा लगेगा। और इसको हम अच्छी तरीके से चलाते हुए भून लेंगे। सारी चीज़ों को हमने अच्छे से भून लिया है। और अब हम इसमें डाल देते हैं छः मीडियम साइज़ के टमाटर हमने लिए हैं। इसको भी हमने बारीक काट लिया है, बिल्कुल फाइन चॉप हमने कर लिया है। और इस मसालों के साथ हम टमाटर को अच्छे तरीके से भून लेंगे, पका लेंगे जब तक कि टमाटर अच्छी तरीके से गल ना जाए। हमने सारी चीज़ों को भून लिया है, अब हम इसे ढककर पकाएंगे। तो अब हम इस पर ढक्कन लगा देते हैं और लो फ्लेम पर हम पाँच मिनट के लिए इसे हम पकने देंगे ताकि टमाटर अच्छी तरीके से गल जाए। पाँच मिनट हो चुके हैं और देखिए तेल बिल्कुल अलग हो रहा है। अब इसे हाई फ्लेम पर हम अच्छी तरीके से भून लेंगे और चम्मच से दबाते हुए इसे थोड़ा सा मैश कर लेंगे ताकि टमाटर थोड़े से मैश हो जाए इस तरीके से। और सारी चीज़ें अच्छी तरीके से भून चुकी हैं। और अब इन मसालों के बीच में हम चम्मच की मदद से इस तरीके से छेद बनाएंगे और इसमें हमें अंडों को डालना है इस तरीके से। अब यहाँ पर हमने छः अंडे लिए हैं और इस तरीके से होल बनाते हुए अंडों को तोड़कर हम इस होल में डाल देंगे इस तरीके से। बहुत ही अच्छा लगता है खाने में, आप भी ज़रूर ट्राई करें एक बार, बहुत ही अच्छा लगता है। ये देखिए इस तरीके से हमें सारे अंडों को डाल देना है। बहुत ही आराम से, बहुत ही धीरे धीरे इसे आराम से करें ताकि अंडे बिल्कुल यहाँ पर बहे नहीं या टूटे नहीं। ये देखिए इस तरीके से हमने सारे अंडों को इसमें डाल दिया है ग्रेवी में। और इसे हम लो फ्लेम पर ही हमें इसे पकाना है। तो ऊपर से हम थोड़ा सा नमक और काली मिर्च का पाउडर थोड़ा सा बुरक देंगे ऊपर से।
और हम थोड़ा सा half tea spoon chilli flakes डाल देंगे, ये ऑप्शनल है। इससे थोड़ा सा टेस्ट और देखने में भी अच्छा लगता है ये। तो अब इसे हम ढक कर लगभग दस मिनट के लिए लो फ्लेम पर इसे हम पकने देंगे ताकि सारी चीज़ें अच्छी तरीके से पक जाए। और दस मिनट हो चुके हैं, देखिए तेल बिल्कुल अलग हो चुका है और अंडे भी हमारे अच्छे तरीके से पक चुके हैं मसालों के अंदर। तो अब हम गैस को बंद कर देते हैं और पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देते हैं और हम इसे कढ़ाई में ही सर्व करेंगे। तो इसे हम थोड़ा सा पाँच मिनट के लिए ठंडा होने देंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं और अब हम इसे सर्व करेंगे। तो हम इसे गार्निश करेंगे धनिया की पत्ती के साथ। और हमने यहाँ पर नारियल के स्लाइसेस लिए हैं, कच्चे नारियल के, तो इससे भी हम इसे गार्निश करेंगे, सजा देंगे। और ये हम सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। अगर आपको इसकी रेसिपी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में मुझे ज़रूर बताएँ ये कोकोनट egg breakfast की रेसिपी आपको कैसी लगी, इसकी वीडियो आपको कैसी लगी।